कॉंग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने बीते दिनों मौजूदा सरकार पर क्रशी घोटाले का आरोप लगाया था। उसी आरोप का कटाक्ष करते हुए बीजेपी प्रवक्तार नरेंद्र सलूजा ने जीतू पटवारी के आरोपों को निराधार बताकर पर जम कर निशाना साधा। कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने कुछ दिन पहले मौजूदा बीजेपी सरकार पर बीज घोटाले के आरोप लगाये थे। इसी सी चीफ दौरा लगाये गए इन आरोपों की अब हवा निकलती हुई नजर आ रही नरेंद्र सलूजा ने इस मामले में जीतू पटवारी को जम कर आड़े हाथू लिया है। उन्होंने कहा कि प्रदेश के कृशी मंत्री ने कौंग्रेस के इन आरोपों के बाद जीतू पटवारी को चुनौती दी है। कि हिम्मत है तो जीतू पटवारी खुद अपने आरोपों से पल्ला जहाड रहे हैं। उन्हें खुद अपने आरोपों पर विश्वास नहीं है। इसलिए उन्होंने खुद के लेटर पैट की बजाए मुकेश नायक के लेटर पैट पर आरोप लिख कर बेज दिये। प्रमाणी करम के नाम पर उन्नत बीच के नाम पर घोटा लग किया जा रहा है। उसके जवाब में प्रदेश के करशी मंत्री ने उसी दिन उन्हें चुनोती दी यदि जीतू पटवारी के पास को तत्थ्यों प्रमाण है तो आरोप लगाने के बजाए अपने लेटर करवाई कराएंगे जाच कराएंगे हम तो तयारे जाच कराने को दोशी पर करने के लिए बड़े आश्रे के बात है कि पांच दिन बाद एंदल सिंग कंसाना जो करशी मंत्री उनके इस चुनोती के बाद जीतू पटवारी की नीद तो खुली लेकिन कहते हैं ना कि चोर की मंत्री को विदान सबद्धेश को आई दिन तमाम नेताओं को पतर लिखते हैं उन्होंने पतर तो लिखा लेकिन बली का बख्रा दिया मुकेश नायक को व सारे जो उनुके तट्य थे वह मुकेश नायक के लिट्रपड़ पर लिख के मंत्री ची का भेज़ दिये आप देख रहे हैं दखल नीओ